मोनु की जादूई टोपी, मोनु मैजिकल हैथ मोनु एक छोटे से गाव में रहता था वो बहुत ही खुश्मिजाज और जग्यासू बच्चा था एक दिन, मोनु एक जादूग से मिला जादूग ने मोनु को एक खास टोपी दी और कहा ये टोपी तुम्हें कहीं भी ले जाएगी जिस जगल तुम चाहो और वहां तुम्हें जो भी चाहिए मिलेगा मोनु ने वल जादूई टोपी पहनी और बहुत ही उत्साहित होकर घर से बाहर निकला उसने टोपी को पहना और मानगा टोपी मुझे एक मिठाई की दुकान चाहिए और देखो अचानक सामने एक मिठाई की दुकान आ गई मोनु ने खुश होकर मिठाईों की खरीद की और फिर टोपी से गाउं के पार जाने के लिए कहा मोनु ने टोपी को कहा तोपी मुझे एक उलने वाला पर्वत दिखाओ और देखो वहाँ एक उलने वाला पर्वत आ गया मोनु ने उलान भरी और खूबसूरत जगहों को देखा फिर मोनु ने तोपी से कहा तोपी मुझे अपने घर वापस ले जाओ और टोपी मोनू को उसके घर वापस ले आई मोनू ने जादूगा को धन्यवाद कहा कि आज उसकी वजह से वो इतने नए अनुभव कर सका और उसको टोपी वापस कर दी